Hello dear my students, myself Dr. Narish Bharti, Director of WellCare Overseas Bangalore. Now dear my students, today's video very important for neat aspiring students. आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है उन बच्चों के लिए जिनका ड्रीम है फ्यूचर दॉक्टर बनना. और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Overseas, Abroad में अगर आपका सपना है बाहर जाके इंडिया के बाहर जाके MBBS डिग्री पढ़ना है, कोर्स करना है तो आज एक कंट्री की मैं बात करूंगा MBBS in Georgia और उसमें कौन सी इनिवर्सिटी की हम बात करेंगे और क्या जरूर देखना सब्सक्राइब करेंगे अगर आप प्लान कर रहे हो आउट ओफ इंडिया मानला आपको MBBS in Georgia पढ़ने जाना है और MBBS in Georgia पढ़ने जाना है और आपको वापस आके इंडिया में प्रैक्टिस करना है तो पहला इंपोर्टेंट तो यह है कि कौन अप्लाई कर सकता है तो आपका 12 में at least BCB में 50% होना चाहिए and above and दूसरा important आप नीट कौलिफाइड होने चाहिए अगर आपको वापस इंडिया में आके प्रैक्टिस करना है अगर आपको वापस इंडिया में नहीं आना है आप नीट कौलिफाइड भी नहीं और फिर भी आप जाना चाहते हो तब भी आप प्लान कर सकते हो but in that case आप इंडिया में प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं क्या आप नीट इलिजिबल नहीं हो ता प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं आप next exam लिखने के लिए eligible नहीं हो पाएगा अब सबसे important बात इस video में यह है कि आज में इक इनिवर्सिटी की बात क के बीच में हैं तो आज इस इनिवर्सिटी के बारे मैं बताऊंगा जो आपके बजट में करेक्ली फिट बैट सकती है अगर आपका बज़र 25 तू 35 लेक के बीच में टोटल खर्चा टोटल वता रहा हूं में रहना खाना ट्विशन पी सब कुछ मिला के तो आज इस इनिवर् इनिवर्सिटी बाव इंटरनेशनल मेडिकल इनिवर्सिटी यह जोर्जिया में बातुमी में है बातुमी सिटी है वहां पर आपको यह इनिवर्सिटी मिलेगी और अगर इस इनिवर्सिटी में पढ़ने का प्लान करते हैं तो आपको क्या बेनिफिट मिल सकते हैं पहला ब आपका बजट अगर आप फीस साड़े तीन से चार लाग रुपे भर सकते हैं या सेमेश्टर वाइस मिनिमम दो लाग रुपे आप बरने के एवस में हैं या आप कैपेबल है हर छे मैंने में दो लाग बरने के लिए तो ये इनुवर्सिटी आपके बजट में फिट बैठती है क्योंकि इस इनुवर्सिटी में एनुवल फीस इन अराउं चार लाग रुपे पर ये फीस है अच्छी बात क्या है इस इनुवर्सिटी की अगर आप सेमेश्टर वाइस भरना चाहते फीस तो आप सेमेश्टर वाइस भी बर सकते हैं बट इंपोर्टेंट चीज यहां पर यह है कि अगर आपको एड्मिशन चाहिए तो जल से जल इस इनुवर्सिटी में आपको एपलाई करना होगा और जो स्क्रीन पर नंबर आ रहा है उस पर भी आप कॉंटेक्ट करके आप अप एड्मिशन के लिए और सपोर्ट ले सकते हैं इंपोर्टेंड क्या है कि से 20 लोकल जो हस्पिटल से या क्लीनिक से उनसे भी ये इनुवर्सिटी डारेक्ली इन कनेक्टेड है उनके कॉलाबरेशन से तो आपको क्लीनिकल एक्सपोजर ज्यादा मिलेगा एनमसी से अपरूवड है और वर्ल्ड फेडरेशन और मेडिकल एजूकेशन से भी से अपका कोर्स और एक साल का इंटर्शिप एस पर था एनमसी नॉर्म तो यह सारी चीजे आपको इस इनुवर्सिटी में मिलती है तो एड्मिशन ओपन है और जो फर्स्ट हंड्रेट स्टूडेंट है उनके लिए अप टू 30-40 परसंट स्कॉलर्शिप भी इनुवर्सिट दे रही है क्योंकि एक्च्वल फीज इनुवर्सिटी की 6500 उस्ट है अगर आपके परसेंटेज क्राइटेरिया नीट स्कॉर उसके अकॉर्डिंग अप्टू 30-40 परसंट स्कॉलर्शिप भी आपको मिल रही है तो अगर आपका बजट साल का 4 लाग तक फीज बरने का है त इस इनुवर्सिटी में आप एड्मिशन लेना चाहते है तो नीचे जो स्क्रीन पर नंबर आ रहा है उस पर कॉंटेक करके आप अपनी कंप्लीट करियर कांसलिंग का अपर्णमेंट बुक कर सकते हैं आज के लिए इतना ही ऐसे ही में आपके लिए रिलेटेड मेडिकल रि रिलेटेड या आपके फ्यूचर करियर रिलेटेड वीडियो लेते आता रहूंगा तब तक के लिए नमस्कार जै करनाटका जै भारत जै हिंद्ध